नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया हाजिर हैं दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ। पहली खबर की बात करते हैं। पंचायत चुनाव Madhya Pradesh के निरस्त हो गए हैं और अब ये पंचायत चुनाव कब होंगे इसका कोई इस पर कुछ स्पष्टीकरण अभी तक सामने नहीं आया है या कोई स्पष्ट डेट अभी तक सामने नहीं आई है कि किस तारीख से पंचायत चुनाव की तमाम प्रक्रियाएं वापस से शुरू होंगी। इस बीच एक असमंजस या कहें कि एक सवाल उठ रहा है कि अब पंचायतों का संचालन किस तरीके से होगा। तो इस चीज को लेकर Madhya Pradesh सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। पंचायत चुनाव निरस्त होने के बाद शिवराज सरकार ने यह फैसला किया है कि पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग ने पंचायतों के संचालन को लेकर ग्राम पंचायतों में बैंक खातों का संचालन पूर्व की तरह पंचायत सचिव और सरपंच के संयुक्त हस्ताक्षर से ही किया जाएगा। यानी ग्राम पंचायतों में जो सचिव, सरपंच और पंच थे उन्हें ही पहले की तरह अधिकार हैं और उनके हस्ताक्षर से ही काम पूरे होंगे, ये जिसके निर्देश पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग की तरफ से तय कर दिए गए हैं। पंचायत विभाग की तरफ से जारी किए गए निर्देश में ये बताया गया है कि ग्राम पंचायतों के बैंक खातों के संचालन की व्यवस्था पहले की तरह ही ग्राम पंचायत के सचिव, सरपंच के संयुक्त हस्ताक्षर से किए जाएंगे और इसी प्रकार जनपद पंचायत एवं जिला पंचायत में भी प्रधान प्रशासकीय समिति पहले की ही तरह काम करते रहेंगे और अब आगामी आदेश तक यह व्यवस्था लागू करना सुनिश्चित किया गया है। तो Madhya Pradesh सरकार का पंचायत चुनाव निरस्त होने के बाद ये बड़ा फैसला लिया गया है। जो पहले सचिव और सरपंच थे, पंच थे, उनके जो भी काम थे, जो निर्धारित थे, उन्हीं के हस्ताक्षर के साथ ही अभी भी वो काम जारी रहेंगे। बढ़ते हैं दोपहर तक की दूसरी खबर की ओर। पिछले कुछ दिनों से Madhya Pradesh में बारिश की संभावना मौसम विभाग फिर से जता रहा है। अभी कुछ दिनों पहले ही Madhya Pradesh में बारिश हुई है, लगभग सभी जिलों में हल्की बारिश या कहें कि तेज़ बारिश हुई है, ओलावृष्टि की भी खबरें तमाम सामने आ रही हैं। अब एक बार फिर से मौसम विभाग Madhya Pradesh में बारिश होने की संभावना जता रहा है। राजस्थान में चक्रवात सक्रिय होने की वजह से ये संभावना बन रही है और इससे सटे एमपी के जिलों नीमच और श्योपुर के रास्ते बादल प्रदेश में आएंगे। कल तक संभावना है कि कल तक पूरे प्रदेश में बादल छा जाएंगे, जिसके बाद बारिश की संभावना है। 10 जनवरी तक प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में बारिश होगी, कुछ जगहों पर ओले भी गिर सकते हैं और इस दौरान भोपाल और इंदौर में गरज चमक के साथ बारिश होगी। मौसम विभाग का यह कहना है कि 5 जनवरी से पश्चिमी राजस्थान और आसपास के इलाकों में एक चक्रवात बनने जा रहा है, जिसके कारण Madhya Pradesh में बादल छाने और बारिश की जो स्थिति है वो बन रही है।
इसके प्रभाव सात जनवरी से दक्षिण पश्चिम राजस्थान और आसपास के इलाकों में जोर पकड़ेगा, जिसके बाद Madhya Pradesh में इसका खासा असर देखने को मिलेगा। नीमच, मंदसौर, आगर, राजगढ़, ग्वालियर, दतिया, भिंड, मुरैना, श्योपुर, गुना और शिवपुरी में कहीं कहीं गरज चमक के साथ पाँच जनवरी को बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा जो अन्य जिले हैं वहां पर 6 जनवरी को ओले गिरने के साथ ही बारिश की संभावना जताई जा रही है, जैसे उज्जैन, आगर, शाजापुर, देवास, राजगढ़, सीहोर, भोपाल, विदिशा, ऐसे तमाम जिले हैं जहां पर 6 जनवरी को बारिश होगी। तो मतलब मौसम विभाग का जो अनुमान है तो 5 तारीख से 10 तारीख के बीच Madhya Pradesh के अलग अलग जिलों में बारिश, गरज चमक के साथ बारिश और ओलावृष्टि की संभावना बनी हुई है।